दोस्तो अगर आप खाली हो और कोई नोकी ढूंड रहे हो या अपनी पोकेट मनी के लिए अपने ही शेर में कोई पार्ट टाइम जोब करना चाहते हो तो दोस्तो जोमेटो डिलेवरी बॉय की जोब आपके लिए एक बहतरी इन ओपिशन्स हो सकता है जिसमें आप अपनी टा की जरूरत पड़ेगी इस सैल ने मिलती है इस वीडियो में हम इन सभी टोपिक पर बात करने वाले हैं तो आप सभी जानते हैं कि जोमेटो एक फुट डिलेवरी कमपनी है इसमें कोई भी घरहाक अपने घर पर बैटे अपने मोबाइल से जोमेटो अप्लिकेशन में जाकर खाना ओरर कर सकता है और वह जिस भी दुकान से खाना मंगाना चाहता है उस दुकान को भी उसमें चूज कर सकता है बात जोमेटो का डिलेवरी बुआई ही उस खाने को उस दुकान से उस गरहाक तक पहुचाता है जोमेटो में हर एक डिलेवरी बुआई का लोकेशन के हिस अलग अलग एरिया डिवाइड किया रहता है जिसमें उन्हें खाना डिलेवरी करना होता है और बात करें टाइमिंग की तो जो मेटो में आप अपनी टाइम के अकोर्डिंग काम कर सकते हैं अगर आप पार टाइम करना चाहें तो पार टाइम भी और अगर फुल टाइम काम को करना चाहते हैं, तो आप пол time भी कर सकते हैं, इसमें आपको कम से कम 4 घंटे तो कारे करना ही होगा, उसके उपर आप 5 घंटे 7 घंटे, 14 घंटे याँ तक की 16 घंटे तक भी काम कर सकते हैं, इस Taste इसे भी बहुत से लटके हैं जो कि फुल टाइम ये काम कर रहे हैं और परते दिन 14 से 16 घंटे तक कारे करते हैं और डिलिवरी बॉय की सैलरी उसके द्वारा डिलीवर किये गए ओर्डर और उनकी डिस्टेंस पनिवर करती हैं डिलिवरी बॉय एक दिन में जितने ज़्यादा ओडर डिलिवर करेगा उसकी सैलरी उतनी ही ज़्यादा होगी परते एक ओडर पर डिलिवरी बॉय को 30 से 70 रुपे तक मिलते हैं इस परकार एक डिलिवरी बॉय एक दिन में अगर 15 ओडर डिलिवर करता है और परते एक डिलिवरी पर उसे 40 रुपे एवरेज मिलते हैं तो अराम से 600 रुपे तक कमा सकता है तो इस पकार अगर एवरेज निकाले तो एक डिलिवरी बॉआए हर महीने 18,000 से 24,000 रुपे तक अराम से कमा सकता है जोमेटो में डिलिवरी बॉआए बनने के लिए आपका 10th क्लास पास होना जरूरी है और इसके साथ आपके पास टूवीलर होनी चाहिए और टूवीलर अगर आपके नाम पर नहीं है तो आपको एक NOC लेटर आता है जो आपको बनवाना होगा इसके साथ ही आपके पास एक Android फोन, बैंक अकाउंट, आधार कार्ड, पैन कार्ड और ड्राइविंग लेसेंस होना जरूरी है अब हम जान लेते हैं कि अपनी डाइं आपको लिए कैसे अपलाई कर सकते हैं तो इसके लिए आपको अपने शहर के जाना होगा, यह बाद आपको एक फॉल्म रोप्सी मेळ जाए घृआ कंप प्रिया जाईगा, जिसके लिए आपको 1000 रूपर देने होंगे, आपको अपनी सारी डिट्रेस भर दे करना है उसके बाद जोमेटो की साइड से आपको एक ड्रेस बैग और एक आई-कार दिया जाएगा उसके परकार आप जोमेटो के डिलेवरी ब्वाइब बन जाते हो और अगर आप ओनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अपने मोबाइल में अपshow पर क्लीक करना है उसके बाद इस方 में आपको अपना नाम भर देना है फोन नंबर इसके बाद सीरी पर यह सीक्लिक करोगे तो city के name आ जाएंगे उसमें अपनी city आप चूज कर लेनी है उसके बाद vehicle आपके पास cycle है बाइक है इसकूटी है वो आपको इसे भर देना है उसके बाद box पर click करनके apply now पर click कर देना है उसके बाद आपको zometro delivery की एक application को download करने के लिए बोला जाएगा इसके लिए एक register now का एक login now का उसके बाद register now पर click करना है उसके click करते ही एक नया page open होगा जहाँ पर आपको सबसे पहले अपना mobile नमबर डालना है mobile नमबर डालने के बाद आपके पास एक OTP आएगा OTP नमबर डाल कर आपको register for a new account पर click कर देना है बाद एक new page open होगा जिसमें आपको submit information प locality, pen card, personal details, nominee and emergency contact, bank account details, zomito profile जैसे कुछ options दिये होंगे जो कि आपको एक एक करके सबको भरना है यहाँ पर आपको profile photo पर click करना है जहाँ पर आपको अपनी picture को upload करना होगा जिसमिट होने के बाद आपको add t-shirt size पर click करना है जहाँ पर आपको कि size की t-shirt आती है वो नमबर आपक पर click करना है जहाँ पर दो options दिये होंगे pay full 840 रुपे now and pay 150 रुपे, रुपे 600 now and 450 later इसमें आपको एक options को click कर लेना है जिसमें पहला दिया है कि आप 840 रुपे अभी submit कर रहे हैं और इसमें दिया है कि आपको 1050 रुपे देने होंगे जिसमें आप 600 रुपे अभी दे सकते है और 450 रुपे बाद में तो इन में से एक options पर click करके आपको submit बटन पर click और अपनी fees को pay कर देना है उसके बाद जोमेटो की तरफ से आपको एक phone आएगा verification के लिए जिसमें आपके बारे में पूछेंगे बाद आपकी job delivery boy के रुप में confirm हो जाएगी तो दोस्तों जोमेटो delivery boy से related अगर आपको कोई भी person है तो आप हमें नीचे comment करके पूछ सकते हैं